इक्कीसवां दिन ट्वेंटी फ़र्स्ट डे तीसरा अभियान थर्ड एक्सपेडिशन तीसरे अभियान में हम आपको अंग्रेज़ी व्याकरण के कुछ आवश्यक पहलुओं का ज्ञान कराने जा रहे हैं। यदि आप इन्हें जान लेंगे तो आपको मोटे रूप से अंग्रेज़ी समझ आ जाएगी। 21वें से 30वें दिन के इस सेट में इन विषयों पर ध्यान दिया गया है। Pronouns, prepositions, correlatives, active and passive voice, temporals, countable nouns, emphasis and some notable usages. अंत में प्रचलित ईडियम्स भी दिए गए हैं। प्रत्येक दिन के अंत में इन विषयों से संबंधित टिप्पणियाँ भी दी गई हैं, जो विषय को समझाने में बड़ी सहायक होंगी। आप एक एक दिन में एक एक करके अभ्यास कीजिए और फिर देखिए कि आप कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं। सबसे पहले सर्वनाम शब्दों का प्रयोग देखिए। He, she, it, this, that, you, I, each, none आदि सर्वनाम शब्दों का प्रयोग। ए, एन, द, आर्टिकल्स सामान्य प्रयोग।
एक, यह हमीद है।
This is Hamid.
दो, वह अंजू है।
That is Anju.
तीन, यह उसकी पुस्तक है।
This is his book.
चार, वह उसकी डायरी है।
That is her diary.
पाँच, वह लड़का है।
He is a boy.
छह, वह लड़की है।
She is a girl.
सात, तुम एक छात्र हो।
You are a student.
आठ, मैं एक क्लर्क हूँ।
I am a clerk.
नौ, यह एक कलम है।
This is a pen.
दस, यह एक सेब है।
This is an apple.
ग्यारह, वह एक संतरा है।
That's an orange.
बारह, मैं एक भारतीय हूँ।
I am an Indian.
तेरह, यही कैमरा मैं चाहता हूँ।
This is the camera I need.
चौदह, वही पेन मैंने भी खरीदा है।
I have also bought the same pen.
पंद्रह, यह पेंसिल है और यह मेरी है।
This is a pencil and it's mine.
सोलह, वह मेरी बकरी है।
That is my goat.
सत्रह, ये मेरी पुस्तकें हैं, वे तुम्हारी पुस्तकें हैं।
These are my books. Those are your books.
अठारह, ये पुस्तकें मेरी हैं, वे पुस्तकें तुम्हारी हैं।
These books are mine. Those books are yours.
उन्नीस, ये तुम्हारी कापियाँ हैं, वे मेज पर हैं।
These are your notebooks. They are on the table.
पृष्ठ छाछठ।
बीस, वे मेरे कंचे हैं, वे कई रंगों के हैं।
Those are my marbles. They are of different colors.
इक्कीस, भारत हमारा देश है, हम उसके वासी हैं।
India is our country. We are her inhabitants.
बाईस, श्री शर्मा तुम्हारे टीचर हैं।
Mr. Sharma is your teacher.
तेईस, मीता और नीता बहनें हैं, उनकी माँ टीचर है।
Meeta and Neeta are sisters. Their mother is a teacher.
चौबीस, इन लड़कों में से हर एक खेल खेलता है।
Each of these boys plays games.
पच्चीस, वहाँ हम में से कोई न गया।
None of us went there.
छब्बीस, हमने छुट्टियों के दौरान आनंद मनाया।
We enjoyed ourselves during the holidays.
सत्ताईस, जो कोई सबसे बढ़िया रहेगा उसे पुरस्कार मिलेगा।
Whoever is the best will get a prize.
अट्ठाईस, वह मुझसे बुद्धिमान है।
He is wiser than me.
उनतीस, मेरी लिखाई मेरे भाई की लिखाई से अच्छी है।
My handwriting is better than that of my brother.
तीस, वह क्या है? वह एक कंप्यूटर है।
What is that? That's a computer.
इकतीस, वे क्या हैं? वे कैसेट्स हैं।
What are those? Those are cassettes.
बत्तीस, यह एक बक्सा है, ये इसके कोने हैं।
This is a box. These are its corners.
तैतीस, वह कौन है? वो मेरा सहकर्मी है।
Who is that? He is my colleague.
चौंतीस, यह किसकी कॉपी है?
Whose notebook is this?
पैंतीस, यह उसकी है।
It's hers.
छत्तीस, यह गाय हमारी है।
This cow is ours.
सैंतीस, वे दुकानें उनकी हैं।
Those shops are theirs.
अड़तीस, यह घड़ी मेरी है।
This watch is mine.
उनतालीस, यह घर आपका है।
This house is yours.
चालीस, यह घर उसका है।
This house is his.
इकतालीस, तुम्हारी पेंटिंग सबसे अच्छी है।
Your painting is the best.
बयालीस, मैं तुम्हारी बात ध्यान से सुन रहा हूँ।
I am listening to you attentively.
तैतालीस, दरवाज़ा कौन खटखटा रहा है?
Who is knocking at the door?
चवालीस, वह किसका सामान है?
Whose luggage is this?
पैंतालीस, वह बिल्कुल दूसरी बात है।
That's a different matter altogether.
छियालीस, उसे समय की कीमत नहीं मालूम है।
She doesn't know the value of time.
सैतालीस, तुम उन पर भरोसा कर सकते हो।
You can trust them.
अड़तालीस, मैं आपका बहुत एहसानमंद हूँ।
I am very thankful to you.
This, that, these, those are called demonstrative adjectives when they are used with nouns. For example, this book, that dog, these shops, those houses, etc.
पृष्ठ सड़सठ।
उनचास, उसके रूखे व्यवहार से मुझे धक्का पहुँचा।
His rude behavior shocked me.
पचास, मुझे तुमसे ऐसी आशा कभी न थी।
I never expected this from you.
इक्यावन, ये किताबें मेरे किसी काम की नहीं हैं।
These books are of no use to me.
बावन, हमें अभी तुरंत जाना है।
We have to leave at once.
तिरपन, उनके दिल्ली में अपने मकान हैं।
They have their own houses in Delhi.
चौवन, वह दुकान मेरे चाचा जी की है।
That shop belongs to my uncle. याद रखें, रिमेंबर. एक, ही, शी और दैट इन सभी का अर्थ वह होता है, पर ही, शी पुरुषवाचक सर्वनाम है और दैट निश्चयवाचक सर्वनाम है। अर्थात ही और शी क्रमशः पुरुष और स्त्री का बोध कराते हैं, पर दैट वह उस वस्तु का निश्चय करता है। यह नहीं वह लाओ, ब्रिंग that not this. दो, दिस दैट निश्चयवाचक सर्वनाम है। दीज दिस का बहुवचन रूप है और those that का। तीन, दिस यह, दैट वह, इन दोनों के बदले अगले वाक्यों में प्रसंग में इट का प्रयोग होता है। चार, दीज ये, दोज वे, इन दोनों के बदले अगले वाक्यों में प्रसंग रूप में दे आता है। पांच, ए, एन, द ये आर्टिकल्स कहलाते हैं। ए, एन अनिश्चयवाची हैं, द निश्चयवाची। सामान्यतया जिन संज्ञा शब्दों की गिनती हो सकती है, काउंटेबल, उनके आगे ए या एन लगता है, जैसे a book, a cat, an animal, an egg आदि। जिन काउंटेबल शब्दों का पहला वर्ण ए, ई, आई, ओ, यू में से कोई हो या जो वावल या स्वर की ध्वनि से शुरू हो, वहां प्रायः एन लगता है, जैसे एन एनिमल, एन इंडियन आदि। जिन शब्दों में पहला वर्ण व्यंजन होता है वहां अ लगता है, अ मैन, अ कैट आदि। छह, द निश्चयवाची आर्टिकल किसी व्यक्ति या वस्तु विशेष को इंगित करने के लिए प्रयोग में आता है, जैसे this is the book I need, यह है वही पुस्तक जिसकी मुझे आवश्यकता है आदि। इसका विस्तृत प्रयोग आगे देखें।
पृष्ठ अड़सठ।